व्हाट्सअप गाइस, मैं हूं धीरज, स्वागत करता हूं आपका मेरे एक और नए वीडियो के अंदर। जो लोग नए हैं चैनल को subscribe, वीडियो को लाइक और चैनल और वीडियो दोनों को ही अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो। तो चलो चैप्टर को यानी कि वीडियो को कंटिन्यू रखते हैं। तो चैप्टर का नाम है एरिया रिलेटेड टू सर्कल्स, जैसा कि थंबनेल में पढ़ा है और इसीलिए तो वीडियो पे क्लिक भी किया है। तो चैप्टर के नेम को डिकोड करने की ज़रूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि ये पहले से डिकोडेड है, यानी कि सर्कल यानी कि वो एरियाज हम लोग इसके अंदर फाइंड करेंगे जो कि सर्कल से रिलेटेड है। तो अब जैसे कि यहाँ पे सर्कल्स की बात चलने वाली है तो सर्कल का थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन भी ले लेते हैं। और तो और ये वैसे भी है भी इस चैप्टर का इंट्रोडक्टरी पार्ट है, यानी कि इसके अंदर होगा भी इंट्रोडक्शन, ठीक है। तो सबसे पहले तो अपन एक पॉइंट ले लेते हैं जो कि होता है सर्कल का सेंटर, ठीक है। अब इस सेंटर से क्या है कि एक लाइन जा रही होती है और वो किसी भी लाइन जा रही होती है और वो किसी भी पॉइंट के ऊपर अगर टच करती है, यानी कि the any line joining the centre and any point on the circumference of a circle is called the radius. भाई सर्कमफेरेंस क्या होता है? सर्कमफेरेंस यानी कि जो इस सर्कल की जो बाउंड्री है उसको हम लोग सर्कमफेरेंस कहते हैं। इसको याद कैसे रखें? सर्कल के ऊपर फेंसिंग करनी है, फेंसिंग तो बाहर करोगे, अंदर तो करोगे नहीं, तो सर्कल के ऊपर फेंसिंग करोगे, फेंसिंग कहाँ कहाँ करोगे उसको हम लोग कहते हैं सर्कमफेरेंस। ये तो हो गया हमारा रेडियस। अब इसी रेडियस को अगर मैं ट्वाइस कर दूं तो हो जाएगा हमारा डायामीटर। अब डायामीटर क्या है? Diameter is a line joining two points of a circle passing and passing through the centre. तो वो हो गया हमारा डायामीटर, ठीक है भाई। ये तो हो गया हमारा क्लास एट्थ का इंट्रोडक्शन सर्कल का। अब थोड़ा सा हायर लेवल का, हायर लेवल का क्या इंट्रोडक्शन है? तो हायर लेवल के अंदर देखो, अब ये क्या लग रहा है, कुछ नहीं पता, ठीक है मैं बताता हूँ। अब इसके अंदर ये जो ऊपर वाला या फिर जो बड़ा वाला जो पार्ट है वो है हमारा मेजर सेक्टर, ओके, और इसके जो नीचे वाला पार्ट है वो है हमारा माइनर सेक्टर। मेजर और माइनर का पता चल गया। अब बात रह गई सेक्टर की। सेक्टर कुछ नहीं, ऐसे ही नेम है, ठीक है, और हम लोग इस, हम लोगों को इसका एरिया फाइंड करना पड़ेगा, बस सिंपल। और फिर और अगर अपन आ जाते हैं तो सिर्फ सेक्टर नहीं है, सेगमेंट का भी नाम सुना होगा। अब सेगमेंट क्या है? सेगमेंट ये देखो, सेगमेंट को अपन कॉर्ड या फिर चॉर्ड कह सकते हैं, यानी कि वो पॉइंट जो सेंटर को लाइन नहीं कर रहा है पर सर्कल के दोनों पॉइंट को ज्वाइनिंग कर रहा है। तो अब इसके अंदर ये वाला जो है, ये वाला जो पार्ट है, ये है हमारा मेजर सेगमेंट, और ये नीचे वाला जो पार्ट है ये हमारा है माइनर सेगमेंट, ठीक है। ये पार्ट हो गया। हम लोग बस इसी का एरिया फाइंड करेंगे इस चैप्टर के अंदर, इतना ही है। पर इस चैप्टर के अंदर कुछ ऐसे फॉर्मूलेज हैं जो बस याद रखने हमको, और हमें जो क्वेश्चन है उसको उन फॉर्मूलेज के हिसाब से डालना है और फिर हमारा आंसर आ जाएगा। जैसे कि कहीं पे सरकमफेरेंस दिया हुआ है और हमें रेडियस फाइंड करना है, तो सरकमफेरेंस और रेडियस को थोड़ा बहुत ऐसे तोड़ मोड़ के हम लोग उसका रेडियस फाइंड मतलब एरिया फाइंड कर सकते हैं, रेडियस फाइंड कर सकते हैं, कुछ भी फाइंड कर सकते हैं। बस इसमें थोड़ा सा सर्कल्स के साथ खेलना है और उनके जो भी नंबर्स या फिर यूनिट्स दी हुई हैं उनको थोड़ा सा तोड़ और मोड़ देना है। तो अब जैसा कि मैंने सबसे पहले बताया था कि रेडियस और डायामीटर का तो इंट्रोडक्शन हो गया, पर बच गया था हमारे सरकमफेरेंस का। तो circumference is equals to two pi r, जैसा कि दिख रहा है। तो सरकमफेरेंस का मतलब है टू पाई आर. अब ये पाई क्या चीज़ है? पाई जो है एक रेशो है। किस चीज़ का रेशो? वो है सरकमफेरेंस और डायामीटर का रेशो, जैसा कि आपको इस पेज के ऊपर दिख सकता है। सरकमफेरेंस और डायामीटर का जो रेशो है उसको हम लोग पाई कहते हैं। पाई ऐसे ही नाम दे रखा है, पर इस पाई की कोई वैल्यू तो होनी चाहिए ना, कांस्टेंट वैल्यू या कांस्टेंट वैल्यू है, पर ये किसने दी, किसने? अरे ऐसे तो हम इंडियंस नहीं है ना यार, अब इंडियंस है तो इन्वेंशन भी करेंगे। तो कर दिया हमारे आर्यभट्टा जी ने इन्वेंशन, पाई की वैल्यू दे दी अपन को, पर उन्होंने बड़ी कॉम्प्लेक्स ही दी यार। ये वाली वैल्यू दी उन्होंने six two eight three two upon twenty thousand upon twenty thousand. इसकी वैल्यू आई हमारी थ्री पॉइंट फोर्टीन सिक्सटीन और उसके आगे भी है। पर फिर भाई कोई ना कोई तो ऐसा होगा जो इस पाई को थोड़ा और देगा। तो वो आ गए हमारे फिर से श्रीनिवास रामानुजन, जो कि थे एक इंडियन मैथमेटिशियन। आर्यभट्टा जी भी थे, उन्होंने भी जो पाई है उसको एक मतलब रेशनल फॉर्म मतलब ट्वेंटी टू अपॉन सेवन दे दिया, ठीक है। अब वो ऐसा कहते हैं कि पाई जो है वो एक इरेशनल नंबर है जिसका डेसिम, डेसिमल एक्सपेंशन जो है वो ना ही तो टर्मिनेटिंग है और ना ही रिक्यूरिंग है। रिक्यूरिंग यानी कि नॉन रिपीटिंग, ठीक है। ये सारी बातें तो यार समझ में आ गई, ठीक है। पाई की वैल्यू तो पता पता चल गई। अब हमें बता कि सरकमफेरेंस क्या चीज़ है और सरकमफेरेंस को फाइंड कैसे करते हैं। तो सरकमफेरेंस का जैसा कि मैंने बताया कि two into pi into r यानी कि two into twenty two upon seven, और जैसा कि हमको रेडियस दे दिया टू सेंटीमीटर, तो बस इंटू टू सेंटीमीटर कर दो। इसको सॉल्व करने के बाद आपका आंसर आ जाएगा, यानी कि आपकी सरकमफेरेंस आ जाएगी।
अगर मैं इंट्रो दे रहा हूँ तो मैं आपसे क्वेश्चंस भी सॉल्व कराऊँगा। जो लोग ऐसा समझ रहे हैं कि मैं फिर से वही बुक वाला स्टैंड बनाऊँगा और पेन और पेपर लेके सॉल्व कराऊँगा एक एक क्वेश्चन, नहीं, वैसा नहीं चलेगा। मैंने क्वेश्चंस की कैटेगरीज बना रखी है, उन कैटेगरीज के ऊपर मैं बताऊँगा। जैसे कि किसी क्वेश्चन के अंदर आपको एरिया दे देते हैं और आपको मतलब एक कार का जो व्हील है उसका एरिया बता देते हैं, रेडियस बता देते हैं और आपको पता लगाना है कि इतने किलोमीटर के, इतना किलोमीटर अगर डिस्टेंस अगर वो कार कवर करेगी तो कितने रिवॉल्यूशंस उसका व्हील करेगा, उसका भी अपन फाइंड कर सकते हैं। तो इस टाइप के जो बेसिक टाइप्स के या फिर एडवांस टाइप के जो क्वेश्चंस है उसकी मैंने एक लिस्ट बना रखी है और उसी लिस्ट के ऊपर मैं आगे के वीडियोस अपलोड करूँगा। जैसा कि मैंने कहा था कि अक्टूबर जो मंथ है वो पूरा का पूरा एडवांस हाई लेवल और कम्प्लीटली मैथ्स के ऊपर बेस्ड रहेगा, जो कि हमारे टर्म वन के अंदर आने वाली है। और जैसा कि मैं वादा करता हूँ उसको मैं निभाता भी हूँ ना यार, तो ये भी निभाना था तो ला दिया चैप्टर। बहुत ईजी चैप्टर है, इसके अंदर कुछ नहीं करना, फॉर्मूले इसको याद रखना है और क्वेश्चंस के अंदर डाल देना है। फिर इसके ऊपर आ जाते हैं अपन एरिया के ऊपर। भाई एरिया एरिया इतनी बार बोल दिया, और तो और चैप्टर के अंदर भी है। अब सर्कल का एरिया कैसे फाइंड करते हैं? सर्कल का एरिया बहुत ही ईजी है, वो है पाई आर का स्क्वायर, यानी कि पाई जो कि ट्वेंटी टू बाई सेवन है या फिर थ्री पॉइंट फोर्टी सिक्सटीन भी अपन उसको कह सकते हैं, into R square. R square मतलब जैसे कि हम रेडियस वही टू सेंटीमीटर, तो टू इंटू टू, बस ये हमारा रेडियस आ गया। अब जो तो मेजर सेगमेंट और मेजर सेक्टर और ऐसा कुछ बता रहा था, उसका एरिया कैसे फाइंड करते हैं वो भी तो करना पड़ेगा, पता है यार। तो ये देखो एरिया ऑफ सेक्टर फाइंड करते हैं ऐसे, यानी कि theta upon three sixty into pi R square. तो ये एक डायरेक्ट फॉर्मूला है जिसको आप क्वेश्चन के अंदर बस आपको डाल देना है और वैल्यूज पुट कर देनी है, आपको आपका आंसर आ जाएगा। नहीं तो अगर आप इसको अलग अलग करोगे, यानी कि पाई आर स्क्वायर यानी कि पहले एरिया फाइंड करोगे फिर उसको थीटा और थ्री सिक्सटी से मल्टीप्लाई करोगे तो उसमें बहुत टाइम लगेगा। तो ये इसका डायरेक्ट फॉर्मूला है, इसको चाहो तो नोट कर लो, बहुत काम आएगा। तो सबसे पहले तो आगे ये एरिया ऑफ सेक्टर का। अब एक आर्क का भी पूछते हैं, आर्क क्या होता है वो तो पता है ना, सिंपल ही भाई, हाफ ऑफ द सर्कल, यानी कि ये वाला हमारा एक आर्क हो गया, ठीक है। तो अब इसका रेडियस कैसे फाइंड करते हैं, लेंथ ऑफ द आर्क, उसके लिए हम अपन को theta upon three sixty into two pi R, ये आ गया फॉर्मूला। तो ये हमारा, ये हम लोग यूज़ करते हैं जब अपन को आर्क की वैल्यू, आर्क की लेंथ फाइंड करनी पड़ती है, ठीक है।
अब इसके अंदर एक और आता है area of segment. Area of segment के अंदर अपन क्या करते हैं, theta upon three sixty pi r square minus half r square sine theta. अरे यार इतना फास्ट क्यों बोल रहा है, हम लोग तो देख ही नहीं पाए। अरे ये लो ना, ये आ गया, ये रहा आपका फॉर्मूला। फिर इसके ऊपर आता है perimeter of sectors. Perimeters of sector कैसे फाइंड करते हैं, वो भी अपन ऐसे ही करते हैं इसी फॉर्मूले से, यानी कि theta upon three sixty two pi r plus two r. फिर इसके अंदर एक और होता है area of O A and B. ये क्या है, ये हमारा माइनर जो सेक्टर है ना उसका एरिया फाइंड करने के लिए। तो वो कैसे फाइंड करते हैं, वो अपन करते हैं half r square sine theta. Yes, तो ये हमारे कुछ एरियाज, ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज हैं जो होप्स हो कि आपने लिख ही लिए होंगे। और मैंने एरियाज रिलेटेड टू सर्कल्स के हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड कर रखे हैं, प्लीज़ जाओ और उनको ले लो क्योंकि वो बहुत काम के हैं। इस चैप्टर का introduction देखो इतना सही है क्योंकि ये चैप्टर ज़्यादा बड़ा नहीं है और ना ही तो ज़्यादा हार्ड है, बहुत ही ईजी चैप्टर है। सिर्फ जो क्वेश्चंस हैं वो थोड़े बहुत ट्रिकी हो सकते हैं क्योंकि मैं क्वेश्चंस आर डी में से भी लूँगा तो वो क्वेश्चंस थोड़े से हार्ड हो सकते हैं। सो क्वेश्चंस के लिए प्रिपेयर रहो और वीडियो को वायरल करते रहो यार, सब जगह वायरल कर दो और टैग करो मुझे, ATMAN LEARNERS, Dheeraj Paliwal, Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter, Twitter हाँ ट्विटर, कुकू, जितने सोशल मीडिया ऐप्स हैं ना सबके ऊपर मुझे वायरल कर दो क्योंकि भाई हेल्प तो करो ना यार। Thank you so much. Video को लाइक करना मत भूलना और चैनल को subscribe और दोनों ही चीज़ों को अपने फ्रेंड्स में शेयर करना भी मत भूलना। बस यही ख़त्म हो रहा है, हाँ यही ख़त्म हो रहा है, इसमें इतना बताने जैसा कुछ भी नहीं है। बस इसके क्वेश्चंस थोड़े से ट्रिकी होने वाले, मतलब घूमने वाले हो सकते हैं, पर कोई बात नहीं, हम लोग प्रिपरेशन करेंगे अच्छी सी। Thank you so much.